दोस्तो सब्सक्राइब करो भंडार टीवी को और दबाओ इस घंटे को ताकि आप ऐसी वीडियो सबसे पहले देख पाओ नमस्कार और स्वागत है आपका भंडार टीवी में आज की इस वीडियो में आप आखिरकार जान जाएगे एक ऐसे नुस्खे के बारे में जो कमर दल्द खत्म करने का एक ऐसा नुस्का है जिसके सामने बाकि सारे पेन रिलीफर भी फेल हैं दोस्तो और सबसे पहले आप सभी को रक्षा बंदन की हार्दिक शुप कामना है तो चलिए आईए इस वीडियो को शुरू करते हैं इस वीडियो के आखरी में आपको पता चलने वाला है एक ऐसा जबरदस्त टिप जो की कमर दल्द में बहुत ज़ादा कारगर है दोस्तो अगर बताय हुए इस नुखे के साथ आप उस डिप को भी फॉलो करते हैं तो मेरी गारंटी आपको बहुत अच्छे रिजर्ट मिलेगे इसलिए इसे वीडियो को आखरी तक देखना मद भिलेगा तो चलिए आईए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो इसमें जो हम चीज़े इस्तमाल करने वाले हैं दोस्तो वो एजली आपको मिल जाएगी और कुछी चंद रुपए में आप अपने कमर दर्द से छुटकार आपा सकते हैं तो वो चीज़े क्या है बता दूँ आपको सबसे पहले आपको प्रयोग में लाना है दोस्तो ये जो की है सरसो का तेल आपको सरसो तेल प्रयोग करना है उसके बाद आपको प्रयोग करना है लहसुन की कली उसके बाद आपको ले लेना होगा अजवाइन आपको इन तीनों चीजों के साथ अभी भी दो चीज़े और जोड़नी है लेकिन मैं आपको पता दू वो दोनों चीजे जो है ऑफिशनल है लेकिन अगर आप इस्तमाल करते हैं तो आपको अच्छे फाइदे हो सकते हैं तो आपको करना क्या होगा कि यहां से सर्सु तेल आप ले लेंगे लगभग चार चमबच तो आप इस प्रकार से चार चमबच सर्सो के तेल को लेंगे और उसमें लगभग तीन से चार आपको जो है लेसुन की कली डाल देनी हैं उसके बाद आपको यहां करना क्या होगा कि आपको लगभग एक चमबच इस प्रकार से अजवाईन लेकर कि इसमें डाल देने हैं और जैसा कि मैंने बताई दो चीज़े प्रयोग करनी है और वो क्या है पहली चीज़े दोस्तों मेथी के दाने आप मेथी के दाने भी यहाँ प्रयोग कर सकते हैं मेथी के दाने एक साथ साथ आप यहाँ प्रयोग करेंगे कपूर जैसा मैंने बताई यह दोनों चीज़े बलब इसे जला देना है आपको क्या करना होगा इसे अच्छी तरीके से जला देना है कैसे करेंगे आप? कि कोई भी पैन लेलेंगे उसमें आप इसे डालेंगे या फिर इसी प्रकासी कटोरी के साथ आप अपने गैस में रख देंगे और उसके बाद जब वे जल जाए तो उसके बाद आप इसका फ्रयोक करेंगे जलने के बाद यह कैसा दिखेगा आईए दिखाता हूं आपको तो दोस्तों नुस्खा बनने के बाद कुछ इस प्रकास से दिखेगा आपको तो यह जो है हमार के स्टार्टिंग में तो चलिए जाते हैं उस टिप को मेरी इन बताई हूँ टिप को अच्छे से फॉलू कीजेगा दोस्तो आपको 100% लाव होगे पहली चीज़े दोस्तो आपको योगासन करना है योगासन में जो है मैं आपको यहाँ जो टिप बता रहा हूँ यही है कि आपको यहाँ तीन योगासन करना है पहला है मकरासन जी हाँ आपको मकरासन करना है आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ जो इमेज डाल दी है आप समझ सकते हैं उससे आपको मकरासन करना है दूसरा है भोजंगासन आपको करना है तीसरा है हलासन यह तीनों जो है इन तीनो योगाओं को आप करके कमरदस से भी चुटकारा पा सकते हैं साथी साथ इस नुस्खे का प्रयोग कीजेगा आपको अच्छे लाब होंगे आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलता हूँ आपसे दूसरे वीडियो में किसी और नए नुस्खे के साथ तब तक के लिए नमस्कार